Hello everyone, I am Riddhiran, you watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे techno India main salt lake. ये जो आपका main campus है टेक्नो इंडिया का, इसके बारे में, इसका cut offs, rating, placement, highest package, average package, top branches, faculty, campus, हर एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है एक कॉलेज का, उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एक आप बोल सकते हैं जो wbjee स्टूडेंट्स एग्जाम दिए हैं और रिजल्ट चेक किए हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक मस्ट देखना। और एक अनाउंसमेंट मैं कर देता हूं, अगर आपको direct admission चाहिए विथ Management quota, मतलब अगर आपका लो रैंक है और आपको लग रहा है उस रैंक से आपको कोई भी कॉलेज नहीं मिल सकता, तो वो लो रैंक से अगर आप Management quota के थ्रू एडमिशन लें तो अच्छे से अच्छे प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट चाहते हैं Management quota के थ्रू एडमिशन लेना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड किया है, वहां से जाके आप इजीली उनके साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हो, वो डेफिनेटली आपका बहुत ही ज्यादा हेल्प कर सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको definitely one by one college reviews मिलते रहेंगे। तो चलिए ज्यादा समय नहीं लेते, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
Techno India main Salt Lake, Salt Lake पे एस्टेब्लिश्ड कोलकाता का आईटी हब जो बोला जाता है सॉल्ट लेक, ये सॉल्ट लेक पे एस्टेब्लिश्ड है। बहुत ही अच्छा एक placement के मामले में बोलिए, हर एक चीज़ों में बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है। तो ये कॉलेज का चलिए वन बाय वन, ये जो कॉलेज हम लोगों के सामने है techno India main Salt Lake, इसका वन बाय वन रिव्यू करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले ही हम लोग जो डिस्कस करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली, सबसे पहले जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है यहाँ का रेटिंग। पाँच स्टार में मैंने इस कॉलेज को फोर स्टार दिया है, जो कि बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा एक कॉलेज है रेटिंग के मामले में। नेक्स्ट कट ऑफ्स के बारे में अगर हम लोग डिस्कस करें तो आप देख सकते हैं सीएससी अगर आपको चाहिए तो आपको यहाँ पे सिक्स के टू सेवन के अंडर रैंक रखना पड़ेगा, तभी आपको टेक्नो इंडिया मेन का सीएससी मिलेगा। नेक्स्ट इसी अगर आपको चाहिए तो अंडर नाइन के आपको रैंक रखना पड़ेगा, तब आपका टेक्नो इंडिया मेन का इसी आपको मिल सकता है। अगर आपको आईटी चाहिए तो आप देख सकते हैं अंडर एट के टू नाइन के आपको रैंक रखना पड़ेगा अगर आपको टेक्नो इंडिया मेन का आईटी चाहिए। नेक्स्ट अगर आपको डबल ई चाहिए मतलब इलेक्ट्रिकल, तो अंडर फोर्टीन के आपको रैंक रखना पड़ेगा, तभी आपको टेक्नो इंडिया मेन में इलेक्ट्रिकल मिल सकता है। अगर आपको एमई और मैकेनिकल चाहिए तो अंडर सिक्सटीन के आपको रैंक रखना पड़ेगा, तभी आपको मैकेनिकल इस इंस्टीट्यूट में मिल सकते हैं। फिर से मैं बता देता हूँ, सीएससी के लिए अंडर सिक्स के टू सेवन के, इसी के लिए अंडर नाइन के, आईटी के लिए अंडर एट के टू नाइन के, डबल ई के लिए अंडर 14 के एंड मैकेनिकल के लिए अंडर 16 के। ये जो मैंने बोला ये कट ऑफ आप याद रखना। इसके अंदर अगर आपका रैंक है तो आप डेफिनेटली techno india main में एडमिशन ले सकते हैं। फिर भी अगर आपके इनमें से रैंक नहीं है, जो रैंक मैंने डिस्कस किया, तो भी आपको टेंशन लेने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपका लो रैंक है और आपको अच्छे से अच्छे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो मैंने लिंक दिया है उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर भी है, उनके साथ अगर कांटेक्ट करें तो आपको Management quota के थ्रू एडमिशन करवा सकते हैं कोई भी अच्छे प्राइवेट कॉलेजेस में। तो अगर आप Management quota के थ्रू लो रैंक से अच्छा एक प्राइवेट कॉलेज लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली नीचे दिए हुए लिंक पे कॉन्टैक्ट कीजिए, आपको अच्छा एक प्राइवेट कॉलेज वो लोग देने में मदद कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है placement. आप देख सकते हैं यहाँ पे 2019 का कैलकुलेट मैंने एक्चुअली किया है। 2019 के अकॉर्डिंग ये जो placement रिकॉर्ड मैं आपको दिखा रहा हूँ 2019 के अकॉर्डिंग है। हाईएस्ट पैकेज की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं 25 LPA 2019 में हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे गया है। एवरेज पैकेज की अगर बात करें तो एवरेज पैकेज इसका आप देख सकते हैं 5.50 LPA, जो कि एक नॉर्मल प्राइवेट कॉलेज के हिसाब से बहुत। नेक्स्ट जो पॉइंट है, ये पॉइंट बहुत दिनों से स्टूडेंट मुझे पूछ रहे थे कि techno india main saltlake का जो टॉप ब्रांचेस है वो टॉप ब्रांचेस के बारे में हम लोगों को बताइए। आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप जो ब्रांचेस है C S C, E C, I T, double, ये जो चार ब्रांचेस है ये यहाँ का सबसे अच्छा ब्रांचेस है। अदर ब्रांच के लिए भी techno india main बहुत ही अच्छा है क्योंकि कोलकाता का कंप्लीट IT hub जो है सॉल्ट लेक, ये सॉल्ट लेक पे एस्टेब्लिश्ड है। तो यहाँ पे placement बोलिए, जो अच्छा अच्छा पैकेज बोलिए आपको मिल सकते हैं। तो अगर आपको placement अच्छा चाहिए तो techno India main is a right option for you. तो इस रैंक के अंदर अगर आपका रैंक है तो डेफिनेटली techno india main में आप ट्राई कर सकते हैं। टॉप ब्रांचेस भी मैंने बता दिया, C S C, E C, I T, double E, ये जो चार ब्रांच है ये यहाँ का टॉप ब्रांच है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फी। यहाँ पर फी जो है मतलब जो पैसा लगता है in compare to other private colleges यहाँ पे उतना भी ज़्यादा नहीं लगता। यहाँ पे पर सेमेस्टर आपको 43 के पेमेंट करना पड़ेगा। हाँ, फर्स्ट सेम में थोड़ा ज़्यादा देना पड़ता है क्योंकि बहुत सारा चार्ज वहाँ पे इंक्लूड होता है, पर second sem, third sem, fourth sem से एवरेज आपको 30, आप बोल सकते हैं 43 के जो सेमेस्टर फीस है आपको देना पड़ेगा। नेक्स्ट फैकल्टी की अगर बात करें, मतलब जो टीचर्स यहाँ पे पढ़ाते हैं, मैक्सिमम से मैक्सिमम टीचर बहुत ही अच्छे हैं। बहुत सारे ऐसे टीचर्स भी हैं जो कि आईआईटी से पास आउट हैं, जादवपुर यूनिवर्सिटी से पास आउट हैं, तो बहुत ही अच्छा एक फैकल्टी आपको यहाँ पे मिलेगा। 8 दिया है मैंने 10 में से यहाँ का फैकल्टी को। तो टोटल ओवरऑल अगर हम लोग डिस्कस करें, rating, cut off, placement, highest package, average package, top branches, fees and faculty. तो ओवरऑल एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है techno India main. इसका कैंपस भी ठीक ठाक है, उतना बड़ा कैंपस नहीं है पर कैंपस भी ठीक ठाक है, मतलब कॉलेज लाइफ भी आप एंजॉय कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर डिस्कस करें तो Techno India main is a very nice college in compare to private colleges. मतलब यहाँ पे आप डेफिनेटली ये बोल सकते हैं कि अगर कोई स्टूडेंट ये रैंक के अंदर रैंक रखे हैं तो डेफिनेटली वो techno India main ले सकते हैं। और अगर कोई स्टूडेंट का लो रैंक है तो डेफिनेटली मैं फिर से बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो एडमिशन लिंक दिया है वहाँ पे जाके आप एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपको Management quota के थ्रू, ध्यान से सुनिए, अगर आपको Management quota के थ्रू एडमिशन चाहिए अच्छा एक प्राइवेट कॉलेज पे, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप कॉन्टैक्ट कीजिए, वो आपको कौन सा प्राइवेट कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए अगर आप बोले तो वो लोग आपको हेल्प कर सकते हैं एडमिशन लेने में। तो वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करके बताना, वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक एंड शेयर, और अगर इस चैनल पर नए तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक educational update time to time मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो का यहीं पे एंड करते, तब तक के लिए बाय बाय।